शिक्षा के बारे में कुछ विचार सुनाऊगा हम सब लोग चानते हैं कि हमारे जीवन में शिक्षा का महत्वा शुरू से रहा है इसलिए स्वामी विएक अनन्जी ने लिखा है हमें ऐशी शिक्षा चाहिए जिससे चरित्र का निर्मार हो मन की शक्ती बड़े हमारे देश में शिक्षा प्रात करने के लिए बहुत साइस्कूल और कॉलेज है और सरकार की तरफ से उच्षा के लिए अलग-अलग यूनिवर्स्ती का भी नेमान किया गया है लेकिन आज कल चन लोगों ने शिक्षा को वैपार बना रखा है और आम आदमी शिक्षा से वंचित हो रहा है आज हमारे देश के महान लोगों ने बहुत तरह की हासिल की है उन्होंने अपने देश का नाम रशन किया है अगर इसमें कई महताबुरन कारण है तो वो है उनको दी जाने वाली उच्षित शिक्षा जैसे हमारे पूर्व राष्ट्य पती श्री अब्दुल कलाम जी जो गरीब गर से थे लेकिन उन्होंने पढ़ाई की और पढ़ाई के मेत्वा को समते हुए अपना पूरा ध्यामन अपनी पढ़ाई पर दिया और उनके लगातर किये गए प्रेयस से उन्होंने बहुत सारे आविशकार किये अगर यह सब वो कर पाई तो इसमें सबसे बड़ा योगताई शिक्षा का है शिक्षा के बगए इनसान कुछ भी खास नहीं कर पाता शिक्षा जिन्गी के हर एक शेत्रम में तो बुनन है कुछ लोग ऐसा सोते हैं कि मुझे अच्छी शिक्षा प्राप्त नहीं करनी क्योंकि मुझे कोई नोकरी थोड़ी न करनी है लेकिन यह सोच बिल्कुल गलत है क्योंकि शिक्षा का मतलब यह नहीं कि शिक्षा प्राप्त करके अच्छी नोकरी करे बल्कि शिक्षा का उदेश आपको गनान प्रदाओं करना है जससे आप किसी भी सेत्र में उन्नती कर सके इसलिए दोस्तों जब तक शिक्षा का मतलब नोकरी पाना होगा तब तक समाज में नोकरी पैदाओंगे मालिक नहीं हमारे जीवन में शिक्षिक होना बहुत चरूरी है इसलिए हमारा देश आगे बड़ेगा समाज आगे बड़ेगा इसलिए दोस्तों पड़ेगा इंडिया तभी बड़ेगा इंडिया धन्यवाद